Hello everyone, this side Mehak welcomes you on my official YouTube channel Wonder Banking. आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, whether it is SBI PO clerk, IBPS PO clerk, Nainital bank PO clerk और आरआरबी पीओ क्लर्क, हर एक एग्जाम में आपकी कैलकुलेशन स्पीड बहुत ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये जो Short Tricks है वो आपकी कैलकुलेशन में आग लगा देंगी और आपकी स्पीड को बहुत ज़्यादा इन्हांस कर देंगी। मुझे टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा टेलीग्राम चैनल है at the rate wonder banking and Facebook पर फॉलो करने के लिए टाइप करिए Wonder Banking.
आज हमारा short trick series session number five है। इससे पहले मैं फोर पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आप ये सेशन फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो उन फोर पार्ट्स को भी आप ज़रूर देख लें, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपकी कैलकुलेशन को बूस्ट करने में। एवरी मंडे एंड थर्सडे ये हमारा शॉर्ट ट्रिक सीरीज सेशन आता है एंड नेक्स्ट मंडे से मैं ट्राई करूँगी कि मैं आपको चैप्टर वाइज सारे टॉपिक्स आपके क्लियर करवाऊँ, तो आप प्लीज़ इस सेशन को ज़रूर देखिए एंड चैनल को जस्ट अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के सेशन में हम Cube Root की ट्रिक सीखेंगे कि कैसे बड़े से बड़े नंबर का आप cube root within five Seconds निकाल लेते हैं। अगर आपको Cube Root निकालना आता है तो बहुत अच्छी बात है, आपका रिवीजन हो जाएगा, और जिनको नहीं आता है वो आज मेरे साथ सीख लेंगे। चलिए अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। Cube Root सीखने से पहले हमें कुछ बातें ध्यान में रखनी होंगी। अगर आपको कोई भी नंबर दिया है और उसके यूनिट डिजिट में वन है जिसका आपको क्यूब निकालना है, तो जो उसका Cube Root निकल कर आएगा उसके भी यूनिट डिजिट में आपको क्या देखने को मिलेगा, वन। और ऐसे ही अगर कोई नंबर आपको दिया है और उसकी यूनिट डिजिट में फोर है तो जो उसका Cube Root निकल कर आएगा वो भी क्या होगा, सेम, उसकी यूनिट डिजिट में क्या होगा, फोर। मेरा कहने का मतलब ये था, अगर आपको कोई भी नंबर दिया है और उसकी यूनिट डिजिट में आपको वन, फोर, फाइव, सिक्स या फिर नाइन देखने को मिलता है तो उनका जो Cube Root निकल कर आएगा उनके यूनिट डिजिट में भी आपको ये सेम नंबर्स देखने को मिलेंगे। मीन्स वन का वन, फोर का फोर, फाइव का फाइव, सिक्स का सिक्स। चलिए ये नंबर्स तो हमने देख लिए सेम। अगर यूनिट डिजिट में वन है तो उसके Cube Root में भी वन निकल कर आएगा, और इनकेस अगर आपको यूनिट डिजिट में ज़ीरो है तो उसके Cube Root में भी ज़ीरो ही निकल कर आएगा। अब कुछ डिफरेंट नंबर्स देख लेते हैं हम। अगर किसी भी कोई भी नंबर आपको दिया है उसका आपको Cube Root निकालना है और उसकी यूनिट डिजिट में अगर आपको थ्री दिया है तो जो उसका Cube Root निकल कर आएगा उसकी यूनिट डिजिट में हमेशा क्या होगा, सेवन। जैसे देखिए थ्री का अगर हम क्यूब करते हैं तो हमारा क्यूब क्या निकल कर आता है, twenty seven. Means unit digit में क्या आ रहा है, सेवन। हम सेवन का क्यूब करते हैं तो जो हमारा यूनिट डिजिट है वो क्या है, थ्री। मीन्स थ्री का सेवन एंड सेवन का थ्री। इसी तरीके से अगर हम टू का क्यूब करते हैं तो यूनिट डिजिट में क्या आता है? एट। और अगर हम एट का क्यूब करते हैं तो यूनिट डिजिट में क्या आता है? टू। तो ये नंबर्स आपस में इंटरचेंज हो जाते हैं, बाकी ये नंबर्स बिल्कुल सेम रहते हैं। आइए अब हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेकर Cube Root निकालना सीखते हैं। इसके लिए बस आपको दो स्टेप्स याद रखने हैं और आप खुद ही शॉक्ड रह जाएंगे कि कितनी जल्दी जल्दी इतने बड़े बड़े नंबर्स के क्यूब रूट्स आप Seconds में निकाल लेंगे। चलिए हमारी फर्स्ट स्टेप क्या है, आप ध्यान से देखिए, जो भी नंबर आपके यूनिट डिजिट की प्लेस पर है उसे देखिए और उसके Cube Root में जो भी नंबर आता है आप उसे लिख दीजिए। जैसा कि यहाँ पर यूनिट डिजिट में फोर है तो हमारे Cube Root में भी यूनिट डिजिट पर क्या आ जाएगा? फोर, जैसा कि मैंने अभी आपको सिखाया था। अब आपको क्या याद रखना है अपनी स्टेप सेकंड में, ये था आपका फर्स्ट स्टेप कि आपको यूनिट डिजिट पर देखना है कौन सा नंबर है और उसके अकॉर्डिंग आप उसका यूनिट डिजिट का Cube Root लिख दीजिए। जैसे कि वन फोर फाइव सिक्स नाइन एंड zero, अगर ये नंबर हमारे यूनिट डिजिट पर होंगे तो इनका Cube Root भी सेम होगा। अब हम आते हैं अपने स्टेप सेकंड पर। अब इसका आगे वाला नंबर कैसे आएगा? जो हमारा यूनिट डिजिट है वो तो फोर आ गया, अब इसका आगे वाला नंबर कैसे आएगा? तो हम सीख रहे हैं क्या? Cube Root. तो इस नंबर में जो ये आपको लास्ट थ्री डिजिट्स दिए हैं इनको भूल जाइए, इससे अब आपका कोई लेना देना नहीं है। अब जो ये बाकी का नंबर बचा है, ये थर्टीन नंबर, अब इससे ही आपको मतलब है। अब ये जो भी नंबर बचा हुआ है, मीन्स हमारा थर्टीन बचा हुआ है, अब आपको देखना है इससे पहले कौन सा एक नंबर है जो कि परफेक्ट क्यूब है। क्या बोला मैंने? इससे पहले कौन सा एक नंबर है जो कि परफेक्ट क्यूब है। अब थर्टीन से पहले कौन सा नंबर परफेक्ट क्यूब है? तो हमारा जो नंबर ये एट है ये परफेक्ट क्यूब है। एंड ये किसका क्यूब है? ये क्यूब है टू का। तो हमारा क्यूब क्या निकल कर आया? ट्वेंटी फोर। देखा कितना आसान था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करती हूँ मैं और ये ट्रिक को फिर से आपको सिखाती हूँ। चलिए, तो हमें सबसे पहले क्या करना था, यूनिट डिजिट देखनी थी। सेवन है इसकी यूनिट डिजिट, तो मैंने आपको अभी बताया था अगर यूनिट डिजिट में सेवन आता है तो उसका Cube Root क्या निकल कर आता है, थ्री। उसके बाद आपको ये लास्ट के थ्री नंबर से कोई भी मतलब नहीं है। अब हम देखेंगे सेवेंटी नाइन से पहले कौन सा नंबर है जो कि परफेक्ट क्यूब है। तो अगर हम फाइव ले लेते हैं तो वन ट्वेंटी फाइव, ये तो सेवेंटी नाइन से बड़ा है, हमें सेवेंटी नाइन से छोटा नंबर चाहिए। तो सेवेंटी नाइन से छोटा नंबर क्या है हमारा, सिक्सटी फोर, और ये किसका परफेक्ट क्यूब है, फोर का। तो हमारा आंसर क्या निकल कर आया, फोर्टी थ्री। देखा कितनी आसानी से आप Seconds में Cube Root निकाल रहे हैं। अब मैं आगे क्वेश्चन लूँगी और उन, उसमें अपनी स्पीड को बढ़ाऊंगी और आप देखेंगे कैसे Seconds में आपके बड़े-बड़े नंबर्स के Cube Root निकल कर आएंगे।
चलिए अब हम फटाफट इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। तो यूनिट डिजिट में थ्री है तो इसके जो Cube Root की यूनिट डिजिट है वो क्या होगी? सेवन। और नेक्स्ट नंबर हम कैसे निकालेंगे? इन तीन नंबर को भूल जाएंगे। अब बचा हमारा वन एट्टी फाइव। वन एट्टी फाइव से जस्ट पहले कौन सा परफेक्ट नंबर का क्यूब है? तो ये फाइव का क्यूब है क्या? वन ट्वेंटी फाइव। तो हमारा आंसर क्या आ गया? Fifty seven. अब हमारा नेक्स्ट नंबर है टू वन नाइन फाइव टू। अब इसकी यूनिट डिजिट में क्या है? टू, और जो नंबर आएगा हमारा टू का क्या निकल के आता है Cube Root में? एट। अब देखते हैं लास्ट थ्री डिजिट को भूल जाते हैं। अब क्या बचा हमारा? ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी वन के पहले जस्ट कौन सा परफेक्ट क्यूब है? तो ये है टू का क्यूब एट। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा? Twenty eight. Unit digit five, तो नंबर क्या हो जाएगा हमारा? फाइव। तीन नंबर को भूल जाइए, नाइन्टी वन, नाइन्टी वन से पहले क्या है? सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर किसका परफेक्ट क्यूब है? फोर का। तो इसका आंसर क्या हो गया हमारा? फोर्टी फाइव। अब देखते हैं ये वाला नंबर नाइन, यूनिट डिजिट में अब क्या है नंबर? नाइन। तो Cube Root में भी यूनिट डिजिट में नंबर क्या आएगा? नाइन। अब इसके बाद तीन डिजिट्स को भूल जाइए, बचा क्या? Fifty nine. फिफ्टी नाइन से पहले देखिए कौन सा नंबर का परफेक्ट क्यूब है, तो थ्री। थ्री का क्यूब क्या है? ट्वेंटी सेवन। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Thirty nine. I think अब आप ये ट्रिक सीख गए होंगे और आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा कि आपको बस दो स्टेप याद रखने हैं। स्टेप फर्स्ट में आपको यूनिट डिजिट देखनी है और स्टेप सेकंड में आपको पीछे से तीन नंबर छोड़ के जो नंबर हमारा बाकी बच रहा है वो देखना है कि उससे जस्ट पहले कौन सा नंबर है जो कि परफेक्ट क्यूब है और वो परफेक्ट क्यूब किस नंबर का है। बस ये दो स्टेप्स आपको याद रखने हैं और आप Seconds में बड़े से बड़े नंबर का Cube Root निकाल लेंगे। तो अभी आप वीडियो को पॉज करिए और इन चारों क्वेश्चन के आंसर्स मुझे बिलो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें एंड बेल आइकन नोटिफिकेशन को हिट करना ना भूलें, जिससे कि आपको हमारे आने वाले सारे वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। आप मुझे टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल है at the rate wonder banking and Facebook पर फॉलो करने के लिए टाइप करिए wonder banking.
Thanks for watching this session. Channel को राइट now subscribe कर दें एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। मिलते हैं मंडे को अपने नेक्स्ट सेशन में।